तो क्या हाल है 9th फास? तो इस वीडियो में हम सीखेंगे कैसे बोट और स्ट्रीम वाले कोशिंस बहुत अराम से सॉल्फ करने हैं ठीक है? एक्जाम्पल के लिए हमने लिए हमने लिया है NC80 का यी एक्जाम्पल 15 यहाँ पे जो कहता है, a boat whose speed is 18 km per hour and still water ज़र इसको यहाँ तक पॉस्ट करो और इसका डाइग्राम देखो पानी ठहरा हुआ है और यहाँ पर boat जब चलेगी तो इसकी speed है हमारी 18 km per hour takes one hour more to go 24 km upstream than to return downstream to the same spot मतलब अगर पानी इस तरह से नीचे को बह रहा है boat अगर उपर जाएगी पहले case में case one और case two दो case के हम बात करेंगे यहाँ पर दूसरे case में पानी जब नीचे जा रहा है और boat भी नीचे जा रही है ठीक है अब ध्यान से देखो यह क्या रहा है उपर जाने में जितना time लगेगा वो एक घंटा जादा होगा नीचे आने के time से इसको ज़रा इस तरह समझो तुम्हें पहाड पे एक गाड़ी चादानी है जब हम उपर जा रहे हैं तो हमें लगे 9 घंटे और जब हम नीचे आ रहे हैं तो time कम लगेगा यानि नीचे आने में time कम लगेगा जब अब इन दोनों को minus करोगे तो one आ रहा है तो ये one वही one है जो एक घंटा ज़ादा लग रहा है उपर जाने में time ज़ादा लगेगा और नीचे आने में time कम लगेगा क्योंकि speed बड़ेगी आपकी अब ज़रा उसको यहां से समझते हैं सबसे पहले case one में हमने कह रेखा था boat की हमें speed दे रखी है 18 km per hour हमें stream की speed निकालनी है clear? अब stream की speed हमने मान ली x x km per hour हमने इसकी speed मान ली वही पहले case में जब now उपर जारी थी आपकी boat उपर जारी थी तो इसकी speed कितनी होगी? तो देखो net velocity कितनी हो जाएगी? वो हो जाएगी आपकी 18 minus x यह हो जाएगी net speed upstream की speed उपर जाने की speed पानी x की speed से नीचे आ रहा है उपर जा रही है 18 की speed से ठीक है? तो net upstream speed कितनी हो जाएगी? 18 minus x कम होगी अगर दूसरा case देखें यह समझ नहीं आया तो इस case में देखो जब boat की speed भी 18 km per hour है और पानी की speed भी हमारी x है तो अब downstream speed कितनी हो जाएगी? यह हो जाएगी हमारी 18 plus x km per hour बढ़ जाएगी speed पानी भी तो नीचे को आ रहा और boat भी नीचे को जा रही है तो speed बढ़ जाएगी boat की तीक है? अब देखो करना क्या है हमें यहाँ पे? इसमें एक line मना देते हैं यहाँ ज़रा अब clear रहेगा क्या क्या हो रहा है यहाँ पे? देखो, simple सी बात है 1 hour more to go 24 km upstream distance कितना है total? 24 km 24 km यहाँ से लेकर यहाँ तक का distance है पूरा same इस case में भी 24 km रहेगा, distance तो same रहेगा क्योंकि रास्ता same है, बस उपर नीचे तो जा रहे है इस case में क्या करोगे आप जो उपर जाने का time है जो upstream का time है इसे minus करोगे downstream के time से जैसा हमने यहाँ पे किया था इस case में उपर जाने का जो time था हमारा minus, down, नीचे आने का time था वो हमारे extra time के बावर था जो बचा, difference जो उनका बचा 1 घंटा same यहाँ करेंगे upstream का time पहले निकाल लेते हैं देखो, time का formula क्या होता है time का formula होता है distance upon speed जब उपर जा रहे थे हम यहाँ पे, distance कितना था 24 km 24 upon speed कितनी होगे हमारी यहाँ पे speed कितनी थी, upstream की speed थी हमारी 18 minus x कम थी क्योंकि उपर जा रहे न, boat धीरे धीरे करके उपर जाएगी minus downstream का time downstream में distance कितना था हमारा वही लगाएंगे time का formula distance upon speed distance उतना ही था हमारा 24-24 km upon speed कितनी थी हमारी नीचे आते हुए बढ़ जाएगी speed, पानी भी नीचे को जा रहा है boat भी नीचे को जा रही है तो speed बढ़ जाएगी, थीज हो जाएगी तो ये हो जाएगा 18 plus x इसमें बहुत important चीज आपको ध्यान रखनी है कि upstream हमेशा पहले आएगा क्यों आएगा? ये जादा है ये value आपकी जादा है और ये value कम है ये value जादा है और ये कम है, ये ध्यान रखना जब आप इन दोनों को minus करोगे तो क्या आ रहा है हमारा? extra एक घंटा आ रहा है जैसा इसमें आ रहा था एक घंटा extra चलो, अब आगे तरह इसे solve कर लेते हैं आगे तो question बहुत simple सा है 24 upon इसमें से क्या करो? यहाँ multiply में है, यहाँ पर ये divide में आ जाएगा करते हैं अधर आसे solve 18 minus x और 18 plus x LCM लेंगे, तो हमारा आएगा इन दोनों को multiply करके जो LCM आएगा, वही आता है LCM इन दोनों को multiply करते हैं अब वही method, इसको इससे divide करो या तो ऐसे भी कर सकते हैं वहना cross multiply भी कर सकते हो ठीक है, cross multiply करो कि वो भी असान है, इन दोनों को multiply करा हमने 18 plus x को 1 से multiply करा 18 plus x आया एक गलती इसके बाद ये बहुत करते हैं usually minus इसके बाद bracket ज़रूर लगा देना क्योंकि अब तुम इन दोनों को multiply कर रहे हो 18 minus x और 1 को multiply करा तो 18 minus x आयेगा ठीक है? ये जो minus है ये ध्यान रखना ये ये वाला minus है और तुम्हें minus के बाद bracket ज़रूर लगाना है क्योंकि दबा खुलेगा sign उल्टे होंगे then 1 upon 24 चलिए अगला step 18 plus x ये minus था bracket खुलेगा ये जो bracket खुलेगा तो minus plus minus 18 minus minus plus x upon 18 into 18 ये आगे आपका 324 अब 18 को x से multiply करेंगे plus 18 x minus x और 18 multiply करेंगे तो minus 18 x minus plus minus x square equal to 1 upon 24 कुछ नहीं करेंगे पहले इसको इससे multiply करेंगे फिर इससे फिर x को हमने 18 से फिर x को x से ठीक है ऐसी खुलेगे आप राकेट्स then कुछ दिख रहा है कट रहा है plus x plus 18 x minus 18 x कटा है यहां से और यहां से कुछ नहीं कटेगा अगली calculation ज़रा इस portion में 18 plus 18 minus 18 भी कट गया plus x plus x यह हो गया आपका 2x upon 324 minus x square 324 minus x square 1 upon 24 cross multiply कर लेते हैं यहां पर यहां जाएगा 24 into 2 48 x equal to इस पूरी चीज़ को जब आवा 1 से multiply करोगे answer आएगा 324 minus x square वहाँ पर एक दो से उठाके या फिर इनको यहां ले आओ यह हो जाएगा आपका minus x इदर आके plus x square plus 48 x minus 324 equal to 0 यह आगई है हमारी quadratic equation ठीक है तो यह बनी हमारी यहाँ पर quadratic equation solve कर लेते हैं आगे solve करते तरह से quadratic formula से quadratic formula कैसे use करते है इसके लिए विल्कुल अलग video बना रखी है link नीचे दे रखाए मैंने उसका check कर ले ना आराम से x square plus 48 x minus 324 equal to 0 यहाँ पर quadratic formula यानि x की value निकालने के लिए हमारा जो formula है वो है minus b plus minus under root d upon 2a ठीक है अब यहाँ से d की value पहले निकाल लेंगे d equal to होता है हमारा b square minus 4ac बड़ा b square यहाँ पर b क्या है 48 यानि 48 का square minus 4 into a तो हमारा 1 ही हो गया यानि इसके साथ जो coefficient होता है उसे a कहते है और c c बजा हमारा है यहाँ पर minus 324 चलिए 48 का square 2, 3, 0, 4 minus 4, 4, 16 1, 6 4, 2, 8, 9 4, 3, 12 अज़ा minus minus यह क्या हो जाएगा plus 6, 4, 10 आएगा यानि 1, 0 0 और 9 1, 1, 0 फिर से आएगा carry over 3, 2, 5 यह हो जाएगा 6, 2, 1 यह हो जाएगा 3600 दिख रहा है हमारा D positive आ रहा है अब आके solve करो क्योंकि D positive आ रहा है ज़रे असको यहाँ put कर लेते हैं X की दो values आएगी यह काईगी minus B minus B मतलब minus 48 plus minus root अज़ो 3600 का square root क्या होगा 60 होगा 6, 6 है 36 होता है देखो 3600 यह 6 का square root क्या होता है 6 होता है तो यह आजाएगा आपका 0 का 1 0 नीचे उतारो 60 हो जाएगा ठीक है upon 2A A तो 1 है हमारा upon 2 यह हो गया then minus 48 plus root D plus पहले ही बाद plus लेंगे फिर minus लेंगे root 3600 होता है 60 upon 2 और एक बार इसे plus लिया एक बार minus लेंगे जो आएगा minus 48 minus 60 upon 2 ठीक है एक बार plus में लेते हैं एक बार minus में लेते हैं दो roots आते हैं हमारे अब इसके बाद minus 48 plus 60 हमारा होगे 60 12 upon 2 और यह answer आएगा हमारा minus minus plus यानि minus 8 6 4 10 1 0 8 upon 2 दो answer आएगे एक आएगा 6 और दूसरा आएगा हमारा 54 बट यह आएगा minus कहा अच्छा हमने निकाली है X हमने माना क्या था X हमने माना था stream की speed यानि पानी कितनी speed से जा रहा है तो बिटा speed कभी negative नहीं हो सकती speed हमेचा positive ही होगी तो X की value हमारी आगई 6 km पर आर एक और तरह को कुशन फटा फट से कर लेते हैं तो अगला कुशन हमारा कह रहा है a motor boat heads upstream a distance of 30 km on a river whose current is at 5 km पर आर मतलब यहाँ पर हमें जो पानी है जो नदी वहरी है stream उसकी speed दे रखी है और boat की निकालनी है पिसले वाले कुशन में different था हमें boat की दे रखी थी stream की निकालनी थी जो भी निकालना है उसको X मान लो यानि हमें boat की speed हमने इस बार क्या मानी X मान ली चलो पानी फिर से नीचे को जा रहा है और जो boat है वो इस बार उपर को आ रही है बोट की स्पीड हमें X मान ली और पानी की स्पीड कितनी है 5 km per hour यह हो गया हमारा case 1 फिर अगला case 2 दुबारा से बनाते हैं जिसमें पानी नीचे ही जाएगा जिसके हमें दे रखी है 5 km per hour और बोट इस बार जा रही है नीचे को यानी X नीचे को होगा और हमें round trip का बता रखा है कितना time लग रहा है 4 hours यानी उपर जाने में फिर दुबारा नीचे आने में 4 घंटे लग रहे है total तो एक और चीज तुमारे दुबांग में clear हो जानी चाहिए कि भई अगर आपको time पूरे round trip का दे रखा है यानी upstream का time उपर जाने का time और जब वो नीचे आएगी downstream का time तो इन दोनों को plus करके 4 नहीं आएगा उपर जाने में मान लो अगर 3 घंटे लग रहे है नीचे आने में 1 घंटा लग रहा है तो 4 हो गया न total 4 hours हो को है total अब यहां से ज़रा equation बनाते है न की पहले यहीं पर upstream में minus होता है तो यहां पर upstream की speed कितनी आएगी है हमारी x minus 5 minus करते है boat minus stream यहां पर boat नीचे आ रही है तो speed बढ़ जाएगी जो हो जाएगा हमारा x plus 5 km पर hour ठीक है अब दुबारा से यहां पर distance हमें दे रखा है 30 km दे रखा है on a river whose current is at the 5 km per hour जनी heads upstream a distance of 30 km per hour distance हमें दे रखा है 30 का तो simply यहां पर 30 km हमें distance दे रखा है दोनों cases में 30 km यहां भी distance दे रखा है और 30 km का यहां भी दे रखा है upstream का time लगाते हैं ज़रा क्या आएगा पेटा, upstream का time क्या था हमारा? time का formula था distance upon speed distance upon speed तो distance कितना था हमारा यहाँ पे? 30 upon upstream का time कितना था? upstream में speed कितनी थी हमारी? upstream speed थी x-5 30 upon x-5 plus, यह वाला plus ही है रहा downstream पे आ जाओ जारा distance कितना है? distance upon speed लगाओगे फिर से distance है आपका same 30 upon और यह down speed नीचे आने का speed कितना है हमारा? x-5 x-5 इस थीज को ध्यान रखो यह पूरा का पूरा हमारा upstream का time है जिसमें हम distance upon speed कर रहे हैं यह रहा distance upon speed यह रहा downstream distance upon speed कर रहे है इसमें हम और equal to में आएगा हमारा 4 दुबारा से 30 common निकाल लो 30 common निकालने के बाद यहाँ बचा 1 x-5 plus 1 upon x-5 यह गया 4 उधर 30 यहाँ multiply में है वहाँ भेजदो से equal to के उधर भेज़ा तो upon में आ जाएगा denominator में आ जाएगा कर लेते हैं इसका फिर से x-5 into x plus cross multiply लगा दो इन नोनों को multiply किया x plus 1 को 1 से multiply करोगे x plus 5 ही आएगा इसको इससे multiply करोगे भाई साब को तो पहले यह plus लगाओ इसको इससे multiply करा तो x-5 ही आएगा equal to आ रहा है हमारा 4 by 30 then कुछ कट रहा है plus 5 से minus 5 पिल्ट रहा है x plus x यह हो गया 2x upon चलो इसको इससे multiply करा फिर इसको इससे multiply करा क्या आएगा x का square plus 5x plus क्यों लगा क्योंकि यह भी plus में है यह भाई साब भी plus में है minus plus minus 5x calculation करते रहा कर तो साथ साथ में इसके बाद minus plus minus 25 equal to 4 by 30 कुछ और कट रहा है आपे बिल्कुल कट रहा है plus 5x minus 5x आगे बढ़ते हैं cross multiply करेंगे बची हुई चीजों के साथ क्या माल बचा हमारे पास 2x upon x square minus 25 2x upon x square minus 25 equal to में क्या बचा 4 by 30 4 by 30 कर तो cross multiply फिर से 30 को 2x से multiply करा यह आया 60x equal to 4 को x square से multiply करा 4x square minus plus minus minus आएगा 24 5s हा 25 4s हा कितना होगा 100 इदर उदर shuffle कर लेतना equation बनी है 4x square minus 60x और plus sorry minus 100 minus 100 का minus 100 as it is और यह plus 60 वहाँ जाके बन गया minus 60 equal to में 0 लगाना मत भूलना equation चल रही है अब पूरी equation को उड़ा दो 4 से पूरी equation को तो क्या बनेगा यह बन गया हमारा x square minus 60 को 4 से दिवाइट करोगे 4 यह हो जाएगा 15s हा 15x 15, 4 से 60 होता है then फिर यह कटेगा आपका 25 यानि minus 25 equal to 0 तो यह बन गई हमारी गातक सी quadratic equation यहाँ पर x की value निकालो quadratic formula लगाके यह middle term split जो मन कर रहा हो कर लो तो यह था हमारा boat और stream का question अब मिलते हैं अगली वीडियो में तब तब के लेग की फ्रक्ति ने कॉंसेप्ट